तो बच्चों सिर्फ चार महीने रह गए आपकी प्रिपरेशन में। क्या आपकी प्रिपरेशन आज की डेट में इतनी अच्छी है कि कल अगर neet का एग्जाम हो जाए तो आप अच्छा स्कोर कर जाओगे? I hope बहुत सारे बच्चे बोलेंगे, जबकि ज्यादातर बच्चे बोलेंगे कि नहीं सर, हमारी प्रिपरेशन अभी तक तो ऐसी नहीं है। तो इन चार महीनों में ऐसा क्या कर गुजरेंगे आप जिससे आपकी प्रिपरेशन इतनी अच्छी हो जाएगी कि आप neet में सात सौ के आसपास का आंकड़ा छू पाए। उसी के लिए बेटा आज मैं आपको एक प्लान देने वाला हूं for next four months. And physics में I can guarantee अगर आप इसको फॉलो करते हैं बेटा, you can easily score one fifty, one sixty marks, बल्कि आप वन एटी भी ला सकते हो। मैं तो मिनिमम की बात कर रहा हूं, वन फिफ्टी, वन सिक्सटी आप आराम से ला सकते हैं। क्या है वो प्लान, सारा कुछ आपको बताएंगे बेटा इस वीडियो के अंदर। वीडियो को एंड तक देखिएगा जरूर। तो बच्चों, Practice की कमी होने की वजह से कई बच्चे जिनका Physics का syllabus पूरा हो भी गया होता है वो कई बार अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं। तो Practice ka Brahmastra लेके आ रहा हूं मैं आप सभी के लिए, ठीक है। और अब डेली आपकी क्लासेस, एक क्लास Practice की होगी और एक क्लास आपकी बेटा यहां पे थ्योरी वाली होगी। अभी तक हम लोग ऐसा करते थे कि सुबह भी थ्योरी पढ़ाते थे, शाम को भी थ्योरी पढ़ाते थे, बट अब समय कम बचा है बेटा, तो थ्योरी क्लासेस का ड्यूरेशन थोड़ा बढ़ा देंगे, लेकिन Practice सेशंस अब हमें रोज लेना पड़ेगा। मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूंगा इस वीडियो में, मुझे पता है कि आप लोगों को प्रिपरेशन करनी होती है और आप ऐसी वीडियोस में बहुत ज्यादा टाइम नहीं दे सकते हो बेटा, लेकिन बस एक प्लान बताना चाहता हूं मैं, ताकि आपको भी क्लैरिटी रहेगी कि सर क्या कराने वाले हैं, कैसे कराने वाले हैं, और उसके बेसिस पे आप मुझे फॉलो कर पाएंगे। तो बच्चों अब से हम लोग क्या करने वाले हैं यहां पे इस चैनल पे, we are going to have detailed one shots in the evening. Timing इसका रहेगा बेटा सेवन पी एम, ठीक है। एक दिन इलेवेंथ का टॉपिक और एक दिन ट्वेल्थ का टॉपिक, राइट। एक दिन इलेवेंथ का चैप्टर, एक दिन ट्वेल्थ का चैप्टर, ऑल्टरनेट डे में चलेगा बेटा। इन सेशंस का ड्यूरेशन थोड़ा सा ज्यादा होगा। अभी तक हम क्या करते थे, सुबह एक घंटा पढ़ाते थे, शाम को एक घंटा पढ़ाते थे, तो टोटल दो घंटा हो पाता था। अब दो से तीन घंटा एक ही जगह पढ़ाएंगे। यही सेशन दो से तीन घंटे का चलेगा, यानी कि सात से नौ या फिर कई बार सात से दस तक चल सकता है। इस प्रकार से बेटा हम लोग, हम लोगों ने प्लान किया है कि we are going to have detailed one shot in the evening. इससे होगा ये कि आप एक बार में आओगे, पूरा चैप्टर करके चले जाओगे। हाँ, कुछ चैप्टर्स बड़े होंगे जिनमें हो सकता है दो वन शॉट लेने पड़ जाएं, लेकिन ज्यादातर चैप्टर्स बेटा जो बचे हुए हैं हमारे वो इसी टाइप के हैं जिसमें आपका पूरा वन शॉट में निकल जाएगा। इसके साथ मैं पूरा syllabus एक बार करा दूंगा अभी फिर से, ठीक है। वन शॉट में पूरा syllabus हम लोग कर लेंगे। फिलहाल मैं आपको अगले एक हफ्ते का प्लान दे दूंगा और आगे जाते जाते आगे भी आपको प्लान्स मिलते जाएंगे।
साथ में जो Practice ka Brahmastra मैंने बताया बच्चों, वो Practice होगी आपकी मॉर्निंग सेशन में, और मॉर्निंग सेशन का टाइम रहेगा बेटा 8:30 ए एम। अगेन ये एक से डेढ़ घंटे की क्लास होगी, ठीक है, जहां पे हम लोग Practice क्वेश्चंस करेंगे और चैप्टर वाइज करेंगे। ऐसा नहीं कि रैंडम कि 50 क्वेश्चन उठाए कोई भी चैप्टर से, चैप्टर वाइज हम लोग Practice इसकी करेंगे, ठीक है। कोई एक चैप्टर उठाएंगे और उसके क्वेश्चंस लगाएंगे। टोटल बेटा आपको कुछ 5000 क्वेश्चंस की Practice करवाई जाएगी इन टोटल। जब ये सीरीज एंड हो जाएगी तो आप लगभग लगभग 5000 क्वेश्चंस कर चुके होंगे। साथ ही साथ इस Practice सेशन में अब हो सकता है कि उस, अ, डीपीपी में जो मैं करवा रहा हूं आपको, उसमें हो सकता है 100 क्वेश्चंस हो, जिसमें से मैं शायद 70 कवर कर जाऊं। जितने बच जाएंगे वो आपको खुद सॉल्व करने हैं, एज अ डीपीपी वो आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो एज अ डीपीपी आपको मिल जाएगा विथ आंसर की, तो आपको वो क्वेश्चन, क्वेश्चन खुद से सॉल्व करने होंगे, ठीक है। वीकली टेस्ट होगा बेटा, इस संडे को भी एक टेस्ट है, आपको पता होगा, है ना, मैंने syllabus वगैरह सब कुछ बता दिया है। तो जो भी हम एक वीक में पढ़ेंगे, थ्योरी जो भी होगा हमारा कंप्लीट, है ना, जो भी थ्योरी हम कंप्लीट करेंगे बेटा उसका, आ, वीकली टेस्ट होगा, ठीक है। संडे संडे को उसका टेस्ट होता जाएगा। And you can also give daily quiz on your Telegram. Telegram का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है बच्चों, उसको आप ज्वाइन कर लेना और आपका डेली क्विज होता जाएगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे से मेहनत करने की जरूरत है बच्चों, मिलके मेहनत करते हैं। आपको थोड़ा सा स्केड्यूल दे देता हूं मैं कुछ दिनों का। 23 तारीख को क्या Practice होगी, तो Practice यानी कि सुबह वाला सेशन थर्मल Physics करने वाले हैं हम लोग। वन शॉट जो आ रहा है शाम को, वो आ रहा है ऑल्टरनेटिंग करंट का। बहुत सारे बच्चे बहुत टाइम से ऑल्टरनेटिंग करंट के बारे में बोल रहे थे कि सर हमारा करा दो, करा दो, करा दो, तो वो आने वाला है। रे ऑप्टिक्स में उतना हो चुका है जितना अभी टेस्ट में आएगा, बाकी और मैं बाद में आपका करा दूंगा, ठीक है। प्रिज्म और लेंस बच रहा है, वो भी हम प्लान कर लेंगे। तो एक दिन ट्वेल्थ का टॉपिक है, फिर इलेवेंथ का टॉपिक आ गया अगले दिन थ्योरी में, ठीक है, वन शॉट में। ऑसिलेशन में मुझे लगता है दो सेशंस लग जाएंगे, तो ऑसिलेशन 1 ऑसिलेशन 2 दो लगा रखा है मैंने। Practice की बात करोगे तो 25 तारीख को आपका एसी का Practice होगा, ठीक है। एसी पढ़ा आपने शाम को 23 को, 24 को छुट्टी है क्योंकि संडे है, और 25 को आपका एसी का Practice हो जाएगा। मॉडर्न Physics की Practice मैं करा रहा हूं आपको 26 तारीख को, तो कुछ पुराने चैप्टर्स भी उठा उठा के मैं Practice कराता रहूंगा, जिससे आपका रिवीजन चलता रहेगा, है ना। जो चल रहे हैं रनिंग चैप्टर्स उनकी Practice तो होगी ही होगी, लेकिन कुछ मैं पुराने चैप्टर्स की भी Practice कराता जाऊंगा ताकि आपका रनिंग में जो है पुराने चैप्टर्स भी चलते रहें, ठीक है। अब जैसे 27 को मैं ईएमआई की Practice करा रहा हूं, है ना, तो अचानक से एक पुराना चैप्टर उठा लिया और उसकी फिर मैं आपको Practice करा दूंगा, है ना बेटा। Then you have one shot EM wave का, फिर अगले दिन Practice है ऑसिलेशन का, वन शॉट है वेव का, फिर ग्रेविटेशन की Practice हो गई और वेव 2 की थ्योरी हो गई। तो ये मैंने आपको 29 तारीख तक का स्केड्यूल यहां पे दिया है, ठीक है। तो आई होप आप लोग सभी लोग एक्साइटेड हैं। Do let me know in the comment box बच्चों कि आप एक्साइटेड हैं या नहीं, और हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे बहुत बढ़िया तरीके से। तो दो सेशंस बेटा, एक सेशन Practice का और एक सेशन थ्योरी का।
थ्योरी वाला सेशन थोड़ा सा लंबा, ठीक है, ताकि एक सेशन में एक चैप्टर निपटाने की पूरी पूरी कोशिश रहेगी मेरी, और Practice वाला सेशन करीब करीब एक से डेढ़ घंटे का, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं। जोश हाई होना चाहिए बच्चों, अच्छे से तैयारी करो। ऑल द बेस्ट बच्चों, सी यू सून।